अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो जेके बोस की तरफ से क्लास टेंथ, क्लास 11th और क्लास ट्वेल्थ के जो बाइएनुअल के कैंडिडेट्स हैं जिनका रिजल्ट रिसेंटली यहाँ पे डिक्लेयर हो चुका है, उन सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपडेट है आप लोगों के लिए रीइवैल्यूएशन की और जेरोक्स कॉपीज़ की यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुकी है। डेट्स आपकी अनाउंस हो चुकी हैं, ऑफिशियल नोट्स जेके बोस ने यहाँ पे जारी किया है। इस वीडियो में मैं आपको वही समझाऊंगा। अगर आप अपना पेपर री इवालुएट करना चाहते हैं, यानी कि अगर आपका कोई सब्जेक्ट रेपियर है और आपको लग रहा है कि एक दो मार्क्स से मैं फेल वहाँ पे हो रहा हूँ या तीन चार मार्क्स से भी अगर आप फेल हो रहे हैं किसी एक दो तीन सब्जेक्ट्स में, तो आप उस कंडीशन में जब वो रीइवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करके अपना पेपर दोबारा से चेक कर सकते हैं। और अगर आपको लग रहा है कि मुझे इन्होंने मार्क्स कम दिए हैं तो मुझे चेक करना है कि किस क्वेश्चन में इन्होंने मुझे कम मार्क्स दिए हैं, उस कंडीशन में आप जो है वो जेरोक्स कॉपीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे डेट्स आपकी अनाउंस हो चुकी हैं। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा रीइवैल्यूएशन क्या होता है, जेरोक्स क्या होता है, कैसे अप्लाई करना है, कब से कब तक अप्लाई करना है, बोथ टेंथ, 11th और ट्वेल्थ के कैंडिडेट्स के लिए है। तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp group दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे आपके बाइएनुअल की रीइवैल्यूएशन और जेरोक्स कॉपीज के बाद। तो देखिए, आप सभी को पता है कि क्लास टेंथ, क्लास 11th और क्लास ट्वेल्थ का बाइएनुअल वाला रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर हो चुका है और रिजल्ट काफ़ी कम आया। आपने देखा 30-35% के आसपास सभी का रिजल्ट रहा। क्लास 11th का कल आया वो भी 35% के आसपास था, कुछ का 25 हो गया, कुछ का 30 तक हो गया, यानी कि ओवरऑल काफ़ी कम आपका रिजल्ट यहाँ पे बाइएनुअल में रहा है। तो उसमें यही रीज़न होता है कि स्टूडेंट वगैरह पढ़ते नहीं है, वो आपको पता ही है। तो लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले रीइवैल्यूएशन क्या होता है और जेरोक्स कॉपीज़ क्या होती है। देखिए, रीइवैल्यूएशन होता है आपके पेपर्स को दोबारा से रीइवैल्यूएट किया जाता है, दोबारा से उनको चेक किया जाता है और देखा जाता है कहीं पे कोई आंसर चेक किए बिना तो नहीं रह गया, कोई आंसर उसके कम मार्क्स तो नहीं दिए गए हैं, तो उस कंडीशन में आपके पेपर को दोबारा से चेक किया जाता है। इसमें आपके चांसेस रहते हैं कि एक से दो या तीन मार्क्स कभी-कभी आपको वहां पे बढ़ जाते हैं। अगर आपको किसी सब्जेक्ट में दो या तीन मार्क्स कम है, आपको लग रहा है कि दो तीन मार्क्स में पास हो जाता, तो आप उस कंडीशन में रीइवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका पेपर रीइवैल्यूएट होगा, दोबारा से चेक होगा और दोबारा से आपका नया रिजल्ट आ जाएगा और उसके बाद वो आपका सेपरेटली यहाँ पे अनाउंस होगा। उसके साथ साथ जेरोक्स कॉपीज होती हैं, आपको अपने आंसर शीट की फोटो स्टेट दी जाएगी और उसके बाद आप जाके चेक करवा सकते हैं कहीं से भी और देख सकते हैं कि जेके बोस वालों ने उसमें मार्किंग अच्छे से की है क्या। पाँच मार्क्स वाला जिसमें मैंने पाँच मार्क्स अटेम्प्ट किए थे उसके कहीं उन्होंने एक या दो मार्क्स तो नहीं दिया या कम मार्क्स तो नहीं दिया, उस कंडीशन में आप उसको दोबारा से चेक करवा सकते हैं। तो ये दो होते हैं रीइवैल्यूएशन और जेरोक्स कॉपीज। अब यहाँ पे हम बात करेंगे डेट्स के बारे में। डेट्स के लिए यहाँ पे आपको स्क्रीन पे नोटिफिकेशन दिख रही होगी। जो जो कैंडिडेट क्लास टेंथ, क्लास 11th या क्लास ट्वेल्थ का जिन्होंने बाइएनुअल का एग्जाम दिया था और उनका रिजल्ट यहाँ पे अनाउंस हो चुके, और अब अगर वो रीइवैल्यूएशन या जेरोक्स कॉपीज के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उनके लिए डेट्स यहाँ पे आ चुकी हैं। अप्लाई आप लोगों को ऑनलाइन करना पड़ेगा। डेट्स पे हम यहाँ पे पहले देख लेते हैं, उसके बाद फी वगैरह मैं आपको समझा देता हूँ। डेट रीइवैल्यूएशन और जेरोक्स कॉपीज की जो आपकी अप्लाई का प्रोसेस होता है वो आपको ऑनलाइन करना पड़ता है, आपको मोबाइल से भी आप कर सकते हैं। जब डेट स्टार्ट हो जाएगी मैं आपको बताऊंगा। दो जनवरी से यहाँ पे आपकी लिंक एक्टिवेट हो जाएगी जेके बोस की वेबसाइट पे और लास्ट डेट आपकी जो है वो जेरोक्स कॉपीज की यहाँ पे रहेगी ग्यारह जनवरी। ठीक, दो जनवरी से लेकर ग्यारह जनवरी तक आप अपना जेरोक्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और उसके साथ साथ जो आपकी कलेक्शन होगी फोटो कॉपीज़ की, वो तेरह जनवरी तक आपको अपना फोटो कॉपीज़ जो है उसका लेना पड़ेगा और लास्ट डेट रिवॉल्वेशन के लिए आपको सोलह तक यहाँ पे रहेगी, यानी कि एक तारीख से सॉरी दो जनवरी से आपको स्टार्ट होगा अप्लाई का प्रोसेस। ग्यारह जनवरी तक आप रिवॉल्वेशन के सॉरी जेरोक्स कॉपीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं और सोलह जनवरी तक आप जो है वो री इवाल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि दो से तीन मार्क्स किसी सब्जेक्ट में कम है और उस कंडीशन में आप काम करना, आप जेरोक्स कॉपीज़ के लिए अप्लाई करना, उसके बाद अपनी आंसर शीट आपको मिल जाएगी, उसको आप स्कूल पर लेके वहाँ पे चेक करवा सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि मार्क्स दो तीन मुझे मिल जाएंगे तो फिर आप उसके बाद रिवाल्वेशन के लिए अप्लाई करना या डायरेक्टली आप रिवाल्वेशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, कोई इशू इसमें नहीं होता है। अब देखिए इसमें अप्लाई करने का थोड़ा सा एक प्रोसीजर होता है, इसके लिए आपको एक तो फ़ी भी पे करनी पड़ेगी, लेकिन उसके लिए आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी होता है। ऐसा नहीं कि हर कैंडिडेट जाएगा और रीइवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर देगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता। आप जिस सब्जेक्ट के लिए रीइवैल्यूएशन करना करवाना चाहते हैं या जिस सब्जेक्ट का आप जेरोक्स कॉपी लेना चाहते हैं तो उसमें कंडीशन ये है कि उस सब्जेक्ट में आपको मिनिमम ट्वेंटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, यानी कि ट्वेंटी परसेंट मार्क्स आपको मिनिमम उस सब्जेक्ट में होने चाहिए, तब जाके आप उस सब्जेक्ट का रीइवैल्यूएशन ले सकते हैं या जेरोक्स स्क्रिप्ट यहाँ पे अपनी उसमें ले सकते हैं। ठीक, बीस परसेंट के मार्क्स आपको उसमें होने चाहिए। अगर बीस परसेंट के बिलो मार्क्स आ रहे हैं तो आप उस सब्जेक्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। ये सब्जेक्ट वाइज होता है, ये ओवरऑल परसेंटेज नहीं होती है। अब देखिए जब आप रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई करोगे उसमें आपको फ़ी भी लगेगी, ऐसा नहीं कि फ्री में आपको होगा। रीवैल्यूएशन के लिए आपको 495 पर सब्जेक्ट यहाँ पे लगेगी फ़ी। फिर आप दो सब्जेक्ट्स का भरो, तीन का भरो, चार का भरो, पाँच का भरो, 495 आपको पर सब्जेक्ट रहेगी। फ़ी आपको ऑनलाइन पे करनी पड़ेगी। और अगर आप जेरोक्स कॉपीज लेना चाहते हो तो उस कंडीशन में आपको 255 पर सब्जेक्ट यहाँ पे आपको रहेगी। आपको जितने सब्जेक्ट्स की मर्जी आप उतने सब्जेक्ट्स का यहाँ पे ले सकते हैं। 495 आपको जो है वो रिवैल्यूएशन के लिए लगेगा और 255 आपको जेरोक्स कॉपीज़ का यहाँ पे आप लोगों को लगेगा। और ये फी आपको टोटल करके online credit debit card net banking के जरिए आप लोगों को पे करना पड़ेगा। तो इसलिए अगर आपको लग रहा है कि आपके मार्क्स दो से तीन या चार मार्क्स कम है तो आप रिवॉल्वेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। डेट्स यहाँ पे आ चुकी है, मैंने आपको सारा कुछ समझा दिया। बाकी अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेयर कर लेना। कोई डाउट होगा मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं।